तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा termination होने के बाद क्या जॉब मिल सकती है, fired होने के बाद या termination होने के बाद क्या जॉब मिल सकती है, इस पे बात करूंगा और बहुत शॉर्ट में और छोटा सा वीडियो मैं बनाऊंगा। तो दोस्त मैं बता दूं, मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। तो क्या होता है कि जब किसी आप कंपनी में जॉब करते हो ना, तो termination वहाँ पे मैटर करता है कि किस तरीके से या किस वे से आपका termination वहाँ पे हुआ है। कई बार होता है लैपटॉप गैजेट चोरी होने की वजह से termination मिलता है, कई बार कंपनीज में काम ना होने की वजह से मिलता है, कई बार आ, वो पॉलिसी उनकी होती है ना कि लड़का लड़की के छेड़छाड़ के चक्कर में दुनिया की चीज़ें, तो कई बार उस केस में आपका termination होता है। तो मतलब termination होने के ना कई रीज़न हो सकते हैं। तो जिसमें मैं पहली बात करूं, अगर लैपटॉप गैजेट्स वगैरह की वहाँ पे अगर आप चोरी करते हो या कुछ ऐसी प्रॉब्लम होती है तो आपको termination letter में ये लिख के दे दिया जाता है कि आपको किस वजह से टर्मिनेट किया जा रहा है, पहली चीज़। एंड इसमें इसके बाद होता क्या है कि अब जब आप कहीं पे इंटरव्यू देने जाते हो, कहीं पे आपका सिलेक्शन होता है, तो टोटली वो डिपेंड करता है आपकी उस कंपनी पे जिस कंपनी में आप इंटरव्यू देने गए हो। वो चाहे तो आपको सेलेक्ट कर भी सकती है, वो चाहे तो आपको सेलेक्ट नहीं भी कर सकती है, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आपको कहीं जॉब नहीं मिलेगी। जॉब आपको मिल जाएगी, थोड़ा सा स्ट्रगल लाइफ में और बढ़ जाएगा, थोड़ी सी और प्रॉब्लम्स हो जाएंगी, लेकिन जॉब आपको मिल जाएगी। ऐसा नहीं कि termination होने के बाद जॉब नहीं मिलती, जॉब आपको मिल जाएगी, बस थोड़ा सा स्ट्रगल और बढ़ जाएगा। सेकेंडरी, मैंने जो आपको बताया कि छेड़छाड़ के चक्कर में भी आपको termination कर दिया जाता है, तो उस केस में भी आपको वहाँ पे लिखा हुआ होता है कि किस वजह से ये termination हुआ। सेम कंडीशन इसमें भी अप्लाई होती है, कंपनी रख भी सकती है, कंपनी नहीं भी रख सकती है। जिसमें थर्ड एक जो मेन पॉइंट है, अगर वो कंपनी बंद होती है, कंपनी का बजट नहीं है, कंपनी आपको सैलरी नहीं दे पा रही है, तो उस केस में क्या होता है कि वो कंपनी लिख के देती है आपके termination पे या आपके एक्सपीरियंस लेटर पे, तो वो लिख के देती है कि मैं एम्प्लॉय को किस वजह से यहाँ से निकाला हूँ। अगर हाँ, अगर इन केस कंपनी आपको ये लिख के नहीं देती है तो उनसे वो बोलकर वो चीज़ उस पर लिखवाओ कि आपका termination किस वजह से वो कर रहे हैं। तो इस केस में क्या होता है कि अगर आप कंपनी में किसी दूसरी कंपनी में इंटरव्यू देने जाते हो, किसी दूसरी कंपनी में आपका सिलेक्शन हो जाता है, तो फिर वहाँ पे ये प्रॉब्लम नहीं होती, बिल्कुल भी इससे फ़र्क नहीं पड़ता, एक भी परसेंट आपकी जॉब पे फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वो जो termination आपको मिला है ना, वो कंपनी के रीजन की वजह से मिला है, ना कि आपके रीजन की वजह से। इस वजह से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। But make sure my friends, उस पर मेंशन ये होना चाहिए कि कंपनी ने किस रीजन से निकाला है। कंपनी डूब गई, कंपनी का बजट नहीं, कंपनी सैलरी नहीं दे सकती, तो ये आपके एक्सपीरियंस लेटर या termination letter में लिखा होना चाहिए। फिर इसके बाद नेक्स्ट कंपनी में आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो बस यार दोस्त, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो से अगर बिल्कुल भी कुछ सीखने को मिला हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a great moment and don't forget to like, share and subscribe. Thank you so much for coming here. जय हिंद, जय भारत एंड बी सेफ।